Hello there, welcome back to my channel मैं Niraj. और बेटा ये आ, आपकी एम्स बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल का जो एग्ज़ाम होने वाला है आपका, तो उसके लिए मैं मॉक टेस्ट लेके आई हूँ। किसका है ये? केमिस्ट्री का मॉक टेस्ट है आपका, ठीक है। इसमें अराउंड थर्टी क्वेश्चंस होंगे आपके पूरे, तो आपको जैसे मैं बता रही हूँ वैसे करने हैं और मैं क्वेश्चन आपको बताती जाऊँगी कि इसका आंसर ये होगा। उससे पहले आपको क्या करना है, उससे पहले आपको अपना आंसर देखना है कि मेरा आंसर क्या है, उसे अपने माइंड में रखना है। Then उसके बाद में जब मैं आपको बताऊंगी कि ये आंसर होगा इसका, तो आप देख लें कि मेरा गलत है या सही है, ठीक है। तो चलो ज़्यादा बकवास ना करते हुए हम स्टार्ट कर ले रहे हैं। और एक और बात, आप पार्ट थ्री बोल रहे थे के जी एम यू वाला जो सी नेट का एग्ज़ाम हुआ है पार्ट थ्री, तो पार्ट थ्री के लिए बेटा मेरे पास में क्वेश्चन कितने हैं मैं बताती हूँ आपको। I think around fifteen या ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे जो अभी हैं मेरे पास में, तो उनका भी मैं पार्ट थ्री डाल दूँगी, ठीक है। तो चिंता मत करो, अभी आ, आ जाएगी आपकी ये वीडियो। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, देख लीजिए, the difference of water, the difference of water molecules in gypsum and जो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है उसमें कितना वाटर मॉलिक्यूल डिफरेंस होता है, ये आपको बताना है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा बेटा, आप ध्यान रखना, इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, ठीक है। आप अपने माइंड में देखते जाना और लगाते जाना इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सेकंड बोल रहे हैं, the hardness of water is estimated by. तो जो आपका हार्डनेस ऑफ वाटर होता है वो किसके द्वारा एस्टिमेटेड होता है, तो वो होता है ई डी टी ए, ठीक है, ई डी टी ए के द्वारा। अब इसकी फुल फॉर्म क्या है, तो फुल फॉर्म ये होती है आपकी इथाइलिन डाई अमाइन टेट्रा एसीटेट, ठीक है, इसकी ये फुल फॉर्म होती है। तो ये एस्टिमेट करता है हार्डनेस ऑफ वाटर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्ड बोल रहे हैं, in the reaction of N A H with water which of the following is present. तो आपसे बोल रहे हैं कि जब एन ए एच को वाटर के साथ में मिल, मिलाते हैं हम, तो हमें क्या मिलता है, तो हमें मिलता है आपको ओ एच माइनस, ठीक है, सेकंड ऑप्शन आपका सही है। और एक और बात बता दूं बेटा आपको, अगर आपको थोड़ा फास्ट लग रही हो वीडियो तो वो मेरा नेचर है फास्ट बोलना, तो शायद इसलिए निकलता है, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि मैं स्लो बोलूँ। कुछ बच्चे बोलते हैं कि स्लो बोलो, कुछ बच्चे बोलते हैं कि फास्ट बोलो, तो जो फास्ट वाले हैं तो ऐसा कर लिया करें, आप, आपको पता है यूट्यूब ने सब कुछ फैसिलिटीज़ दे रखी हैं आप लोगों को कि कम के लिए कितना कर सकते हो, ज़्यादा के लिए कितना कर सकते हो, ठीक है। ओके, तो आप लोग कर लिया करो इसके हिसाब, अपने हिसाब से जो भी है। फोर्थ क्वेश्चन है आपका, which of the following waste जो होता है material can be used for producing biogas. तो इसमें से जो वेस्ट मटेरियल बताना है आपको जो बायोगैस को प्रोडक्शन कर सकता है, तो वो होता है आपका पेपर स्क्रैप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फाइव बोल रहे हैं, S I O two is treated with sodium carbonate. अब जब हम एस आई ओ टू को सोडियम कार्बोनेट के साथ में क्या करते हैं, <clears throat> treat कर रहे हैं, what is the gas liberate, तो कौन सी गैस लिबरेट होगी, तो सी ओ टू आपकी गैस लिबरेट होगी उसमें, ठीक है। तो एन ए जो आपका सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला होता है वो तो होता है N A two C O three, तो उसको ट्रीट करके देख लेना आप और आपका आंसर आ जाएगा C O two. Next six question है आपका, an electron have a spin quantum number कितना है, आपका स्पिन क्वांटम नंबर है आपका प्लस वन, मतलब एस is equal to plus का हाफ है, ठीक है मैम। मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है आपका माइनस वन, और जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है वो आपका माइनस वन है। तो इसमें पूछ रहा है we can't be present in, it can't be present in, तो ये किसमें प्रेजेंट नहीं हो सकता है? तो ये आपका हर एक, अ, सेल में प्रेजेंट हो जाएगा, लेकिन आपका जो एस ऑर्बिटल है उसमें प्रेजेंट नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवन बोल रहे हैं, the geometry of H two S and its dipole moment are. तो इसमें से आपको बताना है कि ज्योमेट्री बतानी है एच टू एस की और डाइपोल मोमेंट बताना है इसका। तो इसकी जो ज्योमेट्री होती है बेटा होती है एंगुलर, ठीक है, एंगुलर इसकी ज्योमेट्री होगी क्योंकि ये बेंट शेप हो जाता है, तो इसलिए एंगुलर इसकी ज्योमेट्री हो जाएगी और नन ऑफ these हो जाएगी, ठीक है, ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। देखिए next question, the number of anti bonding electron pair in O two two minus. अब ये समझ लेना आप टू माइनस कैसे लिखा हुआ है, ये ऐसे कुछ लिखा हुआ है, देखिए ओ टू और टू माइनस, ठीक है, ऐसे लिखा हुआ है। ऑन the basis of जो एमओ थ्योरी है, जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी होती है, उसके हिसाब से जो एंटी बॉन्डिंग होगी वो कितनी होगी, तो इसमें इसका आंसर हो जाएगा आपका फोर, ओके, इसका ऑप्शन फोर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नाइन बोल रहे हैं आपसे, an ideal gas obeys obeying kinetic gas equation can be liquefied if. तो इसका जो आंसर हो जाएगा बेटा वो हो जाएगा आपका D, it can not be liquefied at any value if P and T, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका टेन बोल रहे हैं, which of the following decreases in going down the halogen group. हम जब हेलोजन ग्रुप में जाते हैं तो इनमें से कौन सी चीज़ है जो डिक्रीज होती है, तो वो होती है आपकी आयोनाइजेशन पोटेंशियल, ठीक है, आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी वन, तो ये न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है आपका, थोड़ा सा न्यूमेरिकल है वैसे इजी है। In the reaction H two O two plus N A two C O three equals to N A two O two और प्लस आपका C O two plus H two O, the substance undergoing oxidation is. तो इसमें से बताना आपका कौन सा सबस्टेंस है जो अंडर गोइंग ऑक्सीडेशन स्टेट के जा रहा है, ठीक है, ऑक्सीडेशन में जा रहा है, तो वो आपका ऑप्शन है N A two C O three, तो ये ऑक्सीडेशन में जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेल्व बोल रहे हैं, which of the following is P H of solution at twenty five degree Celsius which is twice alkaline with twice as many hydroxide ion as in pure water. तो आप एज इट इज़ याद करना चाहते हो इसको तो एज इट इज़ भी याद कर सकते हो आपको, और अगर आप निकालना भी चाहते हो तो निकाल भी सकते हो। तो इसको जो आंसर हो जाएगा वो आप मुझे कमेंट में कमेंट करना, कमेंट क्या करना मैं ही बता दूंगी, तो कमेंट क्या करोगे आप लोग, ठीक है। तो जो उसका आंसर है वो डायरेक्ट याद करना चाहते हो डायरेक्ट याद कर लो। जो प्योर वाटर में आपकी हाइड्रोक्साइड आयन होती हैं वो होती हैं सेवन पॉइंट थ्री। आपको पता है प्योर वाटर का क्या होता है, प्योर वाटर सेवन होता है उसका पीएच, ठीक है। तो आप एज इट इज़ भी याद कर सकते हो इसको कि सेवन पॉइंट थ्री समथिंग कुछ आएगा। तो प्योर वाटर तो आपको पता ही होता है कि उसकी जो पीएच वैल्यू होती है वो सेवन होती है, तो आप ऐसे भी याद कर सकते हो इसको। निकालना है तो मैं इसका सोल्यूशन आपको बता दे रही हूँ कैसे निकालना है इसको। देखो सोल्यूशन है इसका, पी एच इक्वल्स टू आपने पढ़ा होगा, P H equal to minus log H plus ion, ठीक है। P H equals to, uh, minus log H plus ion, ये आपने पढ़ा होगा। अगर पी ओ एच होता है यहाँ पे तो यहाँ पे हो जाता minus log O H minus ion, ये होता है पी ओ एच। कि हमसे ये पूछा नहीं है, हमसे पूछा है पी एच, ठीक है। तो हम कैसे निकालेंगे, अभी एच टू आपने प्योर वाटर दे रखा है तो प्योर वाटर का कैसे, कैसे हम तोड़ते हैं उसको, तो H two O equals to H plus में टूटता है और प्लस ओ एच माइनस में टूटता है, आपने देखा होगा यहाँ पे इक्वल्स टू या फिर एरो लगा लो, ठीक है। तो ये ऐसे ऐसे टूटता है। अब एट ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस बोल रहा है यहाँ पे ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, तो ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस पे क्या होगा आपका कि जो आपका के डब्ल्यू होगा, K W equals to, K W equals to H plus में हम लिख लेंगे, आपको पता ही है, और ओ एच माइनस भी लिख लेंगे हम, ठीक है, ऐसे लिख लेना है आपको। देन आप क्या करोगे कि ये होता है आपका ten to the power minus fourteen, आपने देखा होगा, इक्वल्स टू, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, फिर देखिए, फिर क्या होगा, फिर होगा आपका कि यहाँ पे x equal square equals to ten to the power fourteen हो जाएगा, वो भी माइनस का। अब एक्स इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ten to the power minus seven हो जाएगा, ये तो आपको आता ही होगा, बहुत ही कॉमन है कि एक्स हटा दो टेन टू द पावर सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी वैल्यू किसकी किसकी आ रही है, एच प्लस की भी यही वैल्यू आ रही है और ओ एच माइनस की भी यही वैल्यू आ रही है, मतलब इक्वल्स टू में है दोनों ही चीज़ें, ठीक है। ये सारी चीज़ें इक्वल्स टू में हैं, याद रखना। यस मैम, ठीक है, समझ में आ गया हमें। अभी क्या है आपका जो ओ एच वैल्यू है वो कितनी है आपकी, वो आपकी आ रही है कि, अ, two into ten to the power minus twice दे रखा है ना हाइड्रोक्साइड आयन, जबकि हाइड्रोक्साइड आयन क्या है वो ट्वाइस है। तो यहाँ पे क्या करोगे, जो हाइड्रोक्साइड आयन है आपकी वो two into O H minus कर दोगे यहाँ पे, तो ओ एच माइनस आपको पता ही है कितना है, तो two into ten to the power, ten to the power minus seven हो जाएगा। समझ में आ गया होगा? यस मैम आ गया। अभी देखो आगे, देखो आगे कैसे होगा, आगे क्या है आपका, आगे ये निकल आया आपका। अब क्या है आपके पास में देखा है एच प्लस और O H minus ion equals ten to the power minus fourteen है, तो यहाँ से हम निकाल लेंगे। देखिए एच प्लस और जो आपकी ओ एच माइनस है, यहाँ पे कोष्टक में बंद कर दे रही हूँ मैं इनको, और ओ एच माइनस है इक्वल्स टू आपका कितना दे रखा है, ten to the power minus fourteen ये दे रखा है, यस मैम दे रखा है। फिर देखिए या फिर क्या होगा आपका, फिर आपका हो जाएगा, देखिए फिर क्या होगा, फिर H प्लस यहाँ से हम निकाल लेंगे, H प्लस निकालेंगे तो हमारा क्या होता है, ten to the power minus fourteen upon ten to the power upon O H minus नीचे चला जाएगा, यस मैम नीचे चला जाएगा। ओ एच की जो वैल्यू दे रखी है आपको दे रखी है ten to the power minus fourteen upon, अभी भी निकाला था हमने फोर्टीन है यहाँ पे, ठीक है, तो two into ten to the power minus seven ये निकाला था हमने, यस मैम निकाला था हमने। फिर अब अगर हम कुछ कैलकुलेट करेंगे तो करेंगे five into ten to the power eight हो जाएगा माइनस का, ठीक है, ये आ गया, ठीक है आ गया। अब हमें क्या निकालना है, पी एच निकालना है, जो पी एच ऊपर दे रखा था मैंने फॉर्मूला आपको बताया था कि फॉर्मूला ये होगा आपका P H equals to minus का लॉग और एच प्लस, तो एच प्लस की वैल्यू हमें मिल चुकी है, तो एच प्लस की वैल्यू हम माइनस लॉग रखेंगे और एच प्लस की वैल्यू क्या रही थी हमारी ten to the power minus fourteen upon two into ten to the power कितना है माइनस का फाइव है एट है, एट है माइनस का, और वो भी यहाँ पे सॉरी बेटा यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, जस्ट मिनट, यहाँ पे सिर्फ हमें एच प्लस की वैल्यू रखनी है, तो एच प्लस की वैल्यू तो हम निकाल चुके हैं ना, तो वो कितनी आ रही थी five into ten to the power minus eight आ रही थी, इसमें माइनस एट आ रही थी, तो इसे जब कैलकुलेट करोगे आप तो कितना आ जाएगा, माइनस का एट बाहर आ जाएगा आपका, फाइव रह जाएगा, लॉग फाइव की वैल्यू कितनी होती है वो रखनी पड़ेगी आपको, तो अराउंड आपका seven point three zero one आपका ऑप्शन आ जाएगा, मतलब आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आई आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे, I hope आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ये निकालना था, ठीक है। अब देखो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, थर्टीन बोल रहे हैं आपसे, ये भी आपका न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है। तो ये है अ वीक एसिड, आपके पास में एक वीक एसिड है जिसका एच ए हैज़ आ, जो एच ए वो रखा है प्रोडक्ट आप समझ लो, सॉरी रिएक्टेंट दे रखा है, और हैज़ आ के ए वैल्यू उसकी दे रखी है इतनी, ठीक है, और आपका इतना मोल दे रखे हैं आपके। <clears throat> फिर acid dissolve in a one litre, one litre of water में डिजॉल्व है, और कितनी percentage, what percentage of of acid dissociated at equilibrium in a closest to, तो आपको डिसोसिएशन परसेंटेज पूछिए आपसे, ठीक है। तो ये आप कैसे कैलकुलेट करोगे, इसे कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए एच ए दे रखा है तो इसको हम ब्रेक कर ले रहे हैं, वो किसमें होगा, एच प्लस और ए माइनस आयन में हो जाएगा, यस मैम हो जाएगा। इनिशियली इनकी वैल्यू जीरो होगी सबकी, लेकिन एट जो आपका एट इक्विलिब्रियम होगा, एट इनिशियली ये क्या होगा, टी इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा, ठीक है। जो आपका इक्विलिब्रियम है, एट इक्विलिब्रियम ई क्यू लिख दे रही हूँ, तो यहाँ पे जो ए एच की वैल्यू हो जाएगी वो एच ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी सी, ठीक है। फिर यहाँ पे सी अल्फ़ा और सी अल्फ़ा, ये समझ में आ रहा होगा आपको, ठीक है, यस मैम समझ में आ रहा है। अब के ए इक्वल्स निकाल लेंगे हम यहाँ पे, के ए इक्वल्स टू, के ए इक्वल्स टू हम एच प्लस, आपने देखा होगा प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट लिखते हैं हम, तो एच प्लस और ए माइनस अपॉन आपका होगा एच ए, ठीक है। अब जो हमारा एच प्लस और ए माइनस कितना आ रहा था हमारा, वो आ रहा था सी अल्फ़ा स्क्वायर कर देंगे यहाँ पे, कैसे, क्योंकि सी अल्फ़ा सी अल्फ़ा था तो सी स्क्वायर और अल्फ़ा स्क्वायर हो जाएगा, और नीचे जो हो जाएगा आपका वो हो जाएगा सी माइनस सी अल्फ़ा, ये आपका क्या हो गया, रिएक्टेंट का हो गया। एट इक्विलिब्रियम पे हमने जो, जो आपका वैल्यू था वो सी माइनस सी अल्फ़ा कर लिया था और इनिशियली हमारा सी था, ठीक है। तो ये आप समझ गए होगे कहाँ से आया ये, इतने तो समझदार हो आप लोग यार। तो जब इससे कट कुट करोगे, यहाँ पे सी कॉमन ले लोगे तो क्या आएगा, तो यहाँ पे जो वैल्यू आ जाएगी आपकी, देखिए C square alpha square upon C common ले लो और वन माइनस अल्फ़ा हो जाएगा, तो यहाँ से सी सी एक कट जाएगा, तो यहाँ पे जो आपकी के ए की वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, वो आपकी आ जाएगी C alpha square तो यहाँ पे क्या वैल्यू है, वन माइनस अल्फ़ा, ये वैल्यू बची है। अब वन माइनस अल्फ़ा को हम नियर बाई वन मान ले रहे हैं, क्यों? क्योंकि आपका जो वन अल्फ़ा है वो बहुत ही कम है किससे, वन से, तो हमने वन माइनस अल्फ़ा को हमने वन ही मान लिया, ठीक है। तो यहाँ पे आगे देखेंगे हम, आगे क्या होगा, आगे ये होगा आपका कि हमने जब आ, वन माइनस अल्फ़ा को हमने वन मान लिया है तो सी अल्फ़ा स्क्वायर हमारे पास में बचेगा। जो वन माइनस अल्फ़ा है उसको हमने क्या लिया, one minus alpha equals to हमने वन मान लिया, तो यहाँ पे जो वैल्यू थी वो वन हो जाएगी, तो इक्वल्स में सी अल्फ़ा स्क्वायर ही हो जाएगा। अब यहाँ पे अल्फ़ा स्क्वायर निकाल लेंगे हमसे, अल्फ़ा निकालेंगे तो K A by C under root में आ जाएगा, ठीक है। ये तो समझ में हो गया आप। फिर उसके बाद वैल्यूज़ पुट कर देनी है आपको, तो वैल्यूज़ पुट करोगे आप क्या रखोगे, तो आपका के ए की वैल्यू रखी है कितनी है, one in ten to the power minus five, आपके क्वेश्चन में दे रखी है ये देखिए के ए की वैल्यू ये वाली, और आपका जो सी है, सी की वैल्यू कितनी है वो मोल दे रखी है आपको point one, point one. Concentration आप निकालोगे, जब कंसंट्रेशन कैसे निकालोगे, यहाँ पे कंसंट्रेशन निकालनी है ना आपको, तो कंसंट्रेशन जब आप निकालोगे C O N C equals to आपका मोल अपॉन आपका क्या आ जाएगा वॉल्यूम, वॉल्यूम, ठीक है। तो वन लीटर वॉल्यूम ये नीचे दे रखा है आपका, तो यहाँ से निकालोगे मोल कितने रखे हैं पॉइंट वन अपॉन वॉल्यूम कितना है आपका one litre, one basically point one ही आ जाएगा, है ना। तो अब देखिए पॉइंट वन जब आ जाएगा आपका कितना आ रहा है आपका, ये आ जाएगा alpha equals to K A upon C in under root में, तो के की वैल्यू है आपकी one into ten to the power minus का फाइव अपॉन जो सी की वैल्यू आ रही थी आपकी कंसनट्रेशन पॉइंट वन आ रहा था, ठीक है। तो अब जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ten to the power minus का फोर हो जाएगा इन अंडर रूट में, ठीक है। और उसके बाद में अंडर रूट से बाहर निकालोगे तो ten to power minus two हो जाएगा। अब इसको हमें क्या परसेंटेज डिसोसिएशन में बताया, क्योंकि आपका जो क्वेश्चन है आंसर है वो आपका परसेंटेज में आ रहा है, तो परसेंटेज ऑफ डिसोसिएशन क्या होगा आपका, तो परसेंटेज इन डिसोसिएशन आप लोग देखिए, परसेंटेज इन डिसोसिएशन समझ लेना आप, ठीक है। तो ten to the power minus two into hundred का आप इंटू करोगे तो ये one point zero zero, just a minute, one point zero zero percent आ जाएगा, मतलब वन परसेंट आ जाएगा आपका। तो आपका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बेटा, आपका ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन, one point zero zero percent, मतलब वन परसेंट आपका ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन, आपसे बोल रहे हैं the molar heat capacity of water at constant pressure P is इतना दे रखा है आपका। When point one joule is a heat आपको दे रखी है, क्यू दे रखा है ये, और hundred gram of water which is free to expand the increase in temperature of water. देखिए फॉर्मूला क्या होता है आपका, फॉर्मूला होता है आपका यहाँ से M C P delta T equals to Q, ठीक है। अब यहाँ पे एम क्या है आपका, मोल है, ठीक है। सी पी आपकी दे रखी है seventy five K G joule per kelvin per mole, ठीक है, ये दे रखा है आपका। अब यहाँ पे टी क्या है आपका, केल्विन है। तो जब जूल कब आएगा हमारा, जूल कब आएगा, जब हमारे सारी चीज़ कट जाएंगी, जब पर मोल से मोल कट गया, केल्विन से केल्विन कट गया, तो ये हमारा जूल आ गया। तो जूल में हमारा क्या है, ये हमारा क्यू है, ठीक है। तो यहाँ पे मोलर स्पेसिफिक कैपेसिटी हो रही है ये, ठीक है बेटा। आगे क्या होगा, आगे देखिए आप आगे कैसे करेंगे हम उसको। अब सबसे पहले आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है डेल्टा टी, आपसे पूछा टेम्परेचर ये पूछा है, ठीक है। तो हमें डेल्टा टी कैलकुलेट करना है, that's it, ये आपको निकालना है। तो यहाँ से डेल्टा टी कैसे निकलेगा, डेल्टा टी इक्वल्स टू आपका आ जाएगा, फॉर्मूले से आप रिप्लेस करना है आपको, तो क्यू अपॉन आपका आ जाएगा एम सी पी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है मैम। अब यहाँ पे जो आपका, जो आपका क्यू है, जो आपकी हीट दे रखी है वो कितने रखी है, वन किलो जूल दे रखी है। तो हमें सबसे पहले उसे जूल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जूल में कैसे कन्वर्ट करोगे, तो वन किलो जूल जब हम कन्वर्ट करेंगे क्यू इक्वल्स टू, तो ये हो जाएगा आपका जूल में one into ten to the power three joule, ठीक है, ये हो जाएगा, यस मैम हो जाएगा। Then आप अपने पुट कर दो अपनी वैल्यूज़। तो यहाँ से देखिए मैं पार्टीशन कर ले रही हूँ, अरे यार देखिए पार्टीशन कर ले रही हूँ मैं यहाँ से। तो पार्टीशन क्या है, यहाँ पे ये, आ, delta T equals to Q upon अपना हो जाएगा एम की वैल्यू कितनी है, एम इंटू सी पी। तो यहाँ पे वैल्यूज रख दो, सभी पुट कर दो, तो ऊपर हो जाएगा ten to power three, yes ma'am हो जाएगा। एम की वैल्यू कितनी है आपकी, एम कैसे निकालोगी, और नंबर ऑफ मोल्स भी निकालने पड़ेंगे ना आपको, एम क्या नंबर ऑफ मोल्स हैं, तो जब नंबर ऑफ मोल्स निकालते हैं हम, नंबर ऑफ मोल्स यहाँ पे निकाल दे रही हूँ मैं, नंबर ऑफ मोल्स कितना हो जाएगा आपका, होता है given weight, given weight upon molecular weight, ठीक है, यही होता है ना, यही होता है। गिवन वेट आपका हंड्रेड ग्राम दे रखा है, तो हंड्रेड यहाँ पे लिख देना है हमें, और वेट कितना है, जो आपका मॉलिक्यूलर वेट होता है वाटर का, वो होता है एटीन। जब से हम निकालते हैं तो five point five five mole आ जाएगा आपका। तो ये एज it is भी आपको याद रखना है, अगर आपसे पूछे कि वाटर का मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है तो वो आपको याद रखना है five point five five mole आपका वाटर का मॉलिक्यूल, वो नंबर ऑफ मोल्स होते हैं इतने, तो आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे कितना रखे हैं, मोल नंबर ऑफ मोल्स पूछे हैं आपसे, नंबर ऑफ मोल्स मतलब एम नंबर ऑफ मोल्स है, तो यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव फाइव यहाँ पे रख देंगे इंटू, समझ लेना ये फाइव है, ठीक है, ठीक है, क्लियर नहीं लिख पा रही हूँ। अब सी पी की वैल्यू कहाँ से लेनी है, सी पी की वैल्यू आपको ऑलरेडी दे रखी है, तो वो कितनी दे रखी है आपको, देखिए सी पी की वैल्यू आपकी दे रखी है सेवेंटी फाइव, ये जो ऊपर आ रहा है ना बेटा, ये, ये चीज़ सेवेंटी फाइव यहाँ पे, तो सेवेंटी फाइव दे रखी है, ठीक है। अब यहाँ पे सेवेंटी फाइव से ये क्रॉस करोगे तो कितना आ जाएगा, थर्टीन, अप्रॉक्स थर्टीन आ रहा है। आप कट करो करके देखना आप, क्योंकि हज़ार को आपको हज़ार में सेवेंटी फाइव का भाग देना है तो थर्टीन आएगा। तो जब काटोगे इसको सभी को कट पीट करोगे तो आपका आ जाएगा, आ, जो आंसर वो आ जाएगा टू पॉइंट फोर की, मतलब आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। कट पीट करके आ जाएगा बिल्कुल बेटा, आप चेक कर लेना एक बारी। बस आपको क्या करना है, वन थाउजेंड में सेवेंटी फाइव का भाग देना है, और, आ, जब सेवेंटी फाइव का भाग दे दो थर्टीन में, तो थर्टीन आंसर आएगा। थर्टीन में ही आपको फाइव पॉइंट फाइव फाइव का भाग दे देना है, तो आपका ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन।
बोल रहे हैं ना equilibrium constant K P for the thermal dissociation of P C L five at two hundred degree Celsius is one point six A T M, ठीक है। फिर उसके बाद में The pressure in ATM at which it is 50% dissociated at that temperature is. तो आपसे पूछा क्या है बेसिकली, इससे आपसे पूछा है इसमें के पी की वैल्यू आपसे, पी की वैल्यू आपसे पूछी है, ठीक है। आपको पी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, ये पूछा है आपसे। के पी वगैरह आप निकाल लोगे, कैसे निकालोगे मैं आपको बता दूँगी कैसे निकालना है आपको। बाकी जो के पी की वैल्यू आपकी दे रखी है 1.6 आपकी वैल्यू दे रखी है के पी की, ठीक है। फाइव फिफ्टी परसेंट जो आपका है वो क्या है, 50% वो है आपका, ये आपका पॉइंट फाइव आपका जो है पी सी एल वो डिसोसिएट हो गया, ठीक है। अभी हम निकालना कैसा है वैसे निकालते हैं, देखो कैसे निकालते हैं। अब देखिए निकालो कैसे, जैसे आप अगर पी सी एल को लिखोगे ऐसे कि पी सी एल फाइव तो तोड़ोगे इसको तो पी सी एल टू, ठीक है, P C L three plus C L two में टूट जाएगा, ठीक है। यस मैम समझ में आ गया हमें, टूट जाएगा। उसके बाद में जब के पी की वैल्यू तो आपको पता ही है आपकी one point five A T M दे रखी है के पी की वैल्यू। अब जब एट इनिशियली आप देखोगे टी इक्वल टू जीरो पे तुम्हारा वैल्यू क्या होगी, तो वैल्यू क्या होगी हमारी 1 होगी, ठीक है, लेकिन इनकी क्या होगी, 0 होगी। जब हम एट इक्विलिब्रियम पे देखेंगे, at T equals to equilibrium पे, इक्विलिब्रियम पे जब आप चेक करोगे इसको तो क्या निकलेगा आपका, यहाँ पे वन माइनस एक्स हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका एक्स और एक्स, ठीक है। समझ में आ रहा होगा आराम से, यस मैम समझ में आ रहा है। अभी क्या है आपका जो यहाँ पे एक्स एक्स है तो यहाँ पे जो आपकी टोटल जो होगी, टोटल हो जाएगा one plus x, one plus x हो जाएगा, यस मैम हो जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट आप क्या करोगे, अब इसको क्या करना है आपको, बस आपको पुट करना है जो पी सी एल फाइव होता है अपना, P P C L five equals to आपका वन माइनस एक्स अपॉन क्या होता है वन प्लस एक्स, टोटल क्या है वन प्लस एक्स है और इंटू में पी है आपका, ठीक है। ये हो गया, ये पी सी एल फाइव का आ गया। तो इसको कैलकुलेट करो, कैसे करोगे, वन माइनस एक्स की वैल्यू क्या रखी है आपकी पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव दे रखी है upon one plus point five, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका point five upon one point five, ठीक है। ये काटेंगे तो पी अपॉन थ्री आ जाएगा आपका, समझ गए आगे हो गए आप, ठीक है। बाकी आपका अभी रह गया, अभी ये आपने रिएक्टेंट का निकाल लिया, प्रोडक्ट का दो प्रोडक्ट रखे हुए आपके पास में रह गए हैं, पी सी एल थ्री और पी सी एल टू का आपको निकालना पड़ेगा हमें, तो वो भी निकाल के देख लो, वो भी निकालोगे आप P C L three, P C L three, ठीक है, इक्वल्स टू कितना आता है आपका एक्स अपॉन बस एक्स इंटू पी, तो यह भी इसका भी पी अपॉन थ्री आ जाएगा, ठीक है। और वैसे ही आपका पी सी एल टी का टू का है जो, वो भी आपका कितना आ जाएगा पी बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। हमें तीनों की वैल्यू मिल गई है। अब आपको के पी की जो आपको रखना है, के पी की इक्वल टू क्या होता है, आपने reactant upon product upon reactant होता है, तो के पी इक्वल्स टू आपका प्रोडक्ट क्या था P C L two plus P C L three, ये आपका प्रोडक्ट था। अपॉन रिएक्टेंट कितना है, P C L, P C L five, ये आपका, यस मैम ये है। अब आपको बस वैल्यूज पुट करनी है, आपके पास में पी सी एल टू की भी वैल्यू है, आपके पास में पी सी एल थ्री की भी वैल्यू है, उसके बाद में आपका पी पी सी एल थ्री की भी वैल्यू आपके पास में है। तो कितनी होगी, वो हो जाएगा P by three into P by three, ठीक है, अपॉन पी बाई थ्री। एक पी बाई थ्री से एक पी बाई थ्री कट जाएगा, तो आपको के पी की वैल्यू क्या आ जाएगी, आपकी के पी की वैल्यू आ जाएगी के P equals to P by three, ठीक है। हमें यहाँ से पी निकालना है, हमने मैंने बताया था आपको पी हमें कैलकुलेट करना है, तो पी आप यहाँ से निकाल लोगे तो के पी की वैल्यू कितनी है आपकी, वन पॉइंट सिक्स है, ठीक है, one point six into three equals to four point eight आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ओके बेटा, समझ में आ गया होगा, अभी होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ज़्यादा हार्ड नहीं है, बहुत ही क्वेश्चन आप पुट करो अपना फॉर्मूला, देन आपका आंसर आप मिल जाएगा आपको। सिक्सटीन क्वेश्चन है आपका, in the mechanism of Hofmann reaction which intermediate reagents to alkyl isocyanide. तो इसमें से आपको बताना है रिएजेंट क्या होगा, इंटरमीडिएट रिएजेंट क्या होता है एल्काइल आइसोसाइनेट का हॉफमैन रिएक्शन में, तो वो आपको बताना है। इसका आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा बेटा, अमाइड, इसका आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सेवनटीन बोल रहे हैं, the chemical added to leaded, to leaded ही होगा, एडेड टू लीडेड, ठीक है, petrol to prevent the deposition of lead in the combustion chamber is, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑल ऑफ दीज, इसमें से ऑल ऑफ दीज आपका आंसर सही है। जो आइसो ऑक्टेन भी होगा, एन हेप्टेन भी होगा, इथाइलिन डाइब्रोमाइड भी होगा, ऑल ऑफ दीज इसका ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एटीन बोल रहे हैं, hydrolysis of ozonide of butane but one ene gives. जब हाइड्रोलाइसिस करवाते हैं हम ओजोनाइड का ऑफ किसके साथ में, ब्यूट वन इन के साथ में, तो हमको क्या मिलता है, तो वो मिलता है हमें, देखिए इसका ऑप्शन हो जाएगा एटीन का आपका acetaldehyde and formaldehyde. Next question देखिए, लुइसाइट इज, लुइसाइट क्या है आपका, तो लुइसाइट क्या है आपका, आपका ये है C L C H double one, याद रखना है ये C H C L double one C H A S C L two, ठीक है, याद रखना है आपको। फिर देखिए ट्वेंटी क्वेश्चन आपसे बोल रहे हैं, C three H eight plus C L two gives क्या देगा, C three H seven C L plus H C L is an example of, किसका एग्जाम्पल है ये, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन का है, एलिमिनेशन रिएक्शन का है, या फिर एडिशन रिएक्शन का है, या फिर नन ऑफ दीज है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा बेटा वो क्या हो जाएगा, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन का ये आपका एग्जाम्पल है, ठीक है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ट्वेंटी वन बोल रहे हैं आपसे, the azeotropic mixture of water, इसका क्या है, बॉइलिंग पॉइंट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस दे रखा है, एंड एच सी एल है जो उसका बॉइलिंग पॉइंट आप रखा है eighty five degree Celsius, boils at, uh, about one ten degree Celsius during distillation of this mixture it is possible to obtain. तो इसका ऑप्शन क्या होगा, इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका ट्वेंटी फर्स्ट का डी, नाइदर एच टू ओ और नॉर एच सी एल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ट्वेंटी टू बोल रहे हैं आपसे, compound containing atom of three element A B C, three element है उनके पास में, if the oxidation number इतना दे रखा है तीनों का, the possible formula of the compound, आपको formula of the compound possible बताना है आपको, ठीक है। तो इसका होता क्या है बेटा, मेथड क्या होता है इसका, कि यहाँ पे लिख लीजिए, मैं लिख दे रही हूँ यहाँ पे कि यहाँ पे देखो समझ लें आप लोग, फॉर अ कंपाउंड जीरो मतलब क्या कह रहा है, जो आपके कंपाउंड होते हैं उनके लिए sum of all the oxidation number, जिनके भी जितने कंपाउंड दे रखे हैं उनके सम करो आप ऑक्सीडेशन नंबर, और वो इक्वल टू जीरो आता है तो उसको बोलते हैं हम क्या बोलेंगे, उसको हम बता देंगे कि ये हमारा जो पॉसिबल फार्मूला कंपाउंड ये होगा हमारा, ठीक है। तो आपको याद रखना है। अब देखो इसमें सबको सम करना है सभी को, तो जब आप उनको सम करोगे तो इसका क्या आ जाएगा, देखिए टू इंटू टू कितना आ जाएगा, फोर प्लस आपका टू है, क्वेश्चन में लिखो बी इंटू फाइव है तो बी फाइव ही रहेगा, और फिर उसके बाद में सिक्स है माइनस का सिक्स हो जाएगा, ठीक है, ये आपका रहेगा। तो फोर और टू कितना हो गया आपका, एट हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, तो ये नहीं होगा, मतलब आपका जीरो आना चाहिए। तो ये थर्ड जो आपका बी वाला ऑप्शन है उसका जीरो आ रहा है, कैसे आ रहा है देखिए, यहाँ पे थ्री है इंटू टू और है यहाँ पे, तो थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा टू, मतलब टू मैं यहाँ से ले रही हूँ ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है, और थ्री कहाँ से ले रही हूँ, ये जो आपका ए है वो थ्री है, थ्री एटम दे रखे हैं इसके, और टू इसका ऑक्सीडेशन नंबर है, ठीक है, प्लस आपका टू ये दे रखा है, टू ये जो होल नंबर है वो, और कोष्टक में आप लिखोगे फाइव है, बी आपका क्या है फाइव दे रखा है oxidation number, minus four into two eight हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया आपका। तो ये छः हो गए यहाँ पे, और यहाँ पे दस में से आठ घटाओ कितने बचेंगे, अम, दस और सॉरी यहाँ पे सिक्स हो गए, ठीक है, सिक्स और ये कितने हो गए टेन हो गए, और आठ दूनी सोलह ये हो गए, तो सोलह में से सोलह घटाओगे आप कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन बी ऑप्शन सही हो जाएगा आपके, मतलब जीरो आना चाहिए अगर आपका जो कंपाउंड है फार्मूला कंपाउंड है उसके इक्वल्स टू में जीरो आ जाना चाहिए, इक्वल्स टू में जीरो आना चाहिए, ठीक है। जैसे अगर ये फार्मूला कंपाउंड है आपका कि जैसे A B C equals to आपका जीरो आना चाहिए, तभी आपका ये कंपाउंड आपको बता पाओगे कि ये कंपाउंड इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी थ्री बोल रहे हैं which statement about molecularity of reaction is not correct. तो इसमें से आपको बताना है कि इनमें से मोलिकुलरिटी ऑफ रिएक्शन है उनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है वो बताना है आपको। तो वो है it may be either whole number और फ्रैक्शनल नंबर, ये आपका सही हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये वाला कि, अ, twenty four the not, the not नहीं है, द ई नॉट बेटा, यहाँ पे द ई नॉट है, ई नॉट आपने देखा होगा ये वाला, ठीक है, केमिकल काइनेमेटिक्स, ठीक है। तो ये फॉर the reaction इतना दे रखा है और ये दे रखी है आपकी वैल्यू ई की, ई जो आपकी ई सेल होती है उसकी, और केस ही आपसे पूछा है। तो इसको भी कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट कैसे करोगे मैं आपको बताती हूँ। देखो सबसे पहले आप देखोगे कि E M F equals to कितना होता है, ई not cell, आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, फॉर्मूला बता रही हूँ बस और कुछ नहीं है इसमें, zero five nine upon N log के, ये आपने पढ़ा होगा डेफिनेटली, ठीक है, यस मैम पढ़ा है हमने। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ई एम एफ है वो आपकी जीरो दे रखी है, यहाँ पे जीरो है ये, ठीक है। तो यहाँ पे ये करोगे, क्या करोगे आप, सबसे पहले आपको क्या करना है, जीरो ये तो हो चुका है, तो आपको ई नोट को बाहर ले लेना है, ई नोट सेल माइनस में आएगी, इक्वल्स टू माइनस में ही आपकी वैल्यू हो जाएगी point five, point zero five nine upon N और लॉग के, यहाँ पे पॉइंट जीरो फाइव नाइन है, ठीक है, नाइन याद रखना। फिर उसके बाद में आपको ये माइनस से माइनस कट जाएगा ई सेल, तो जो ई सेल की वैल्यू है वो क्या दे रखी है आपको, ई सेल की वैल्यू दे रखी है, एन की वैल्यू यहाँ पे टेन है, ये वाली टेन, ठीक है, टेन यहाँ पे टेन रखना है। तो ई सेल की वैल्यू जो क्या हो जाएगी, ई सेल की वैल्यू हो जाएगी आपकी, देखिए आप रखोगे जब <clears throat> तो point one five into ten upon point five nine one, ठीक है, इक्वल्स टू आ जाएगा लॉग के, ठीक है, यस मैम, ठीक है। अब यहाँ से आपको के की वैल्यू निकालनी है, तो के की वैल्यू कैसे निकालोगे, के की वैल्यू आप कैसे निकालोगे, के equals to ten to the power क्या होगा, point one five, point one five into ten upon आपका क्या हो जाएगा, into ten upon point five nine. आप इसे कैलकुलेट करोगे, ठीक है, तो आप जिसे कैलकुलेट करोगे, कैलकुलेट करने पे आपकी जो वैल्यू आ जाएगी के की, वो आ जाएगी two point six five into ten to the power twenty five. इसमें से मैच करो, क्वेश्चन क्या होगा, आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका two point six five into ten to power twenty five. फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव, बोल रहे हैं आपसे latent heat of vaporisation of water is इतनी दे रखी है, और उसके बाद में आपकी ये दे रखी है आपकी, आपका ये टेम्परेचर दे रखा है, calculate molal boiling point elevation constant of water. तो आपकी यहाँ पे के बी या के सी, के बी है यहाँ पे बॉइलिंग है ना, तो के बी की वैल्यू आपसे पूछी है, तो आपको अगर याद हो के बी की वैल्यू, तो के बी की वैल्यू होती है आपकी ट्वेंटी फाइव, के बी की वैल्यू होती है जो आपकी सॉल्यूशन में से है, चैप्टर, सॉल्यूशन चैप्टर में से आई है, ठीक है। तो के बी और के, के एफ तो पढ़ा होगा आपने, एक फ्रीजिंग पॉइंट वाला होता है, एक बॉइलिंग पॉइंट वाला होता है, इसे फ्रीजिंग पॉइंट वाला बोलते हैं और इसे बॉइलिंग पॉइंट वाला बोलते हैं। इसकी जो वैल्यू होती है वाटर में वो कितनी होती है, वन पॉइंट एट सिक्स पढ़ा होगा आपने। और जो के वी वाले बॉइलिंग पॉइंट में होती है, बॉइलिंग वाले उसमें, तो वो होती है, इसको हम के वी को ही boiling point elevation constant of water भी बोलते हैं, एलिवेशन कांस्टेंट भी बोलते हैं इसको, ठीक है। और भी एक और नाम है वो मुझे याद नहीं है अभी। तो इसकी एज इट इज़ आप वैल्यू याद रख लो कि इसकी वैल्यू होती है फॉर वाटर के लिए पॉइंट फाइव टू, ठीक है। और के एफ जो फ्रीजिंग पॉइंट वाला एलिवेशन कांस्टेंट होता है उसको भी अलग बोलते हैं, तो उसकी वैल्यू होती है वन पॉइंट एट सिक्स। तो एज इट इज़ याद रख लो, इसे निकालने बैठोगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है, तो आप एज इट इज़ याद रखना। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स बोल रहा है आपसे, the value of van't Hoff factor is maximum for. तो वॉन्ट हॉफ फैक्टर आप इजीली लिख सकते हो, बहुत ही ईजी होता है वॉन्ट हॉफ फैक्टर निकालना। जैसे इसका निकालोगे तो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम इसी का आ रहा है, ठीक है।
तो टू आपको मॉलिक्यूल देखे हैं, वन और थ्री फोर आ रहा है इसका, ठीक है। एक, अम, ए एल का है और तीन आपके एस ओ थ्री के हैं, ठीक है। तो ये हो गया फोर आपका। फिर ये थ्री हैं आपके, ये एक है इसका आपका, एक ये है, दो है इसमें, इसमें दो आ रहे हैं, ठीक है। इसमें कितने आ रहे हैं आपके, इसमें भी दो आ रहे हैं, इसमें कितने आ रहे हैं, इसमें आपके दो तीन आ रहे हैं। तो आपका कितना है मैक्सिमम, किसका आ रहा है आपका, ए आ रहा है, ठीक है। आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन इज आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन बोल रहे हैं फॉर बॉडी सेंटर क्यूब जो आपका बी सी सी होता है, the number of atom per unit cell कितने होते हैं, तो ये आपके होते हैं, कितने होते हैं, टू होते हैं आपकी। आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, कि आपकी जो बॉडी सेंटर क्यूब होता है उसमें जो number of atoms per unit होते हैं वो कितने होते हैं, टू होते हैं, आपको याद रखनी है, ठीक है। और जो आपका फेस क्यूबिक सेंटर होता है उसमें कितने होते हैं वो आपको मुझे बताने हैं, ठीक है, मुझे कमेंट में कमेंट करने के मैम इतने होते हैं फेस क्यूबिक सेंटर के। फिर देखिए ट्वेंटी एट बोल रहे हैं आपसे, आप क्वेश्चन के लास्ट में ही हैं हम। तो radioactive isotope used for the treatment of thyroid gland, तो इसमें से कौन सा रेडियो एक्टिव आइसोटोप होता है जो हम थायराइड ग्लैंड के लिए यूज़ करते हैं, तो आपको पता है थायराइड ग्लैंड क्या होती है, आयोडीन की कमी की वजह से होती है, तो आयोडीन के समथिंग ही कुछ होगा, तो हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा, आयोडीन। वन थर्टी वन, अब ये लिखे कैसे हुए हैं बेटा, ये लिखे ऐसे हुए हैं, देखो वन थर्टी वन आई और फिफ्टी थ्री ऐसे लिखे हुए हैं सारे, याद रखना। पी भी ऐसे लिखा हुआ है, पी फिफ्टीन और थर्टी टू, ठीक है। बाकी आपका सी आर भी ऐसे लिखा हुआ है, ट्वेंटी फोर और फिफ्टी वन, ठीक है, ऐसे लिखे हुए क्योंकि इसमें टाइप करने में थोड़ा नहीं आ रहा था ये, तो मैंने ऐसे लिख दिया, ठीक है। तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, लिखे हुए ऐसे हुए हैं ये, एग्जैक्टली ऐसे लिखे हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन बोल रहे हैं आपसे, select the equilibrium which is not affect, affected by the change of pressure. इनमें से कौन सा, आ, इक्विलिब्रियम होगा, मतलब रिएक्शन होगी इक्विलिब्रियम पे जो टेम्परेचर से अफेक्ट नहीं करेगी, तो वो कौन सी रिएक्शन है, वो आपकी है सी ऑप्शन। कौन सा है, एच टू गैस में है, प्लस आपके आई टू हमने लिया है वो भी गैस में लिया है, इक्वल से टू एच आई है, तो ये क्या है आपका, तो ये वाली रिएक्शन है वो इक्विलिब्रियम पे क्या आएगी, प्रेशर से नॉट अफेक्टेड रहती है, ठीक है, चेंज ऑफ प्रेशर से नॉट अफेक्टेड रहती है। Thirty last but not the least आपका एक मॉक टेस्ट हो गया है, ये किसके लिए है, बीएससी नर्सिंग के लिए है, वो भी एम्स बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल के लिए। लास्ट क्वेश्चन ये है आपका, select the species which does not act as Bronsted base. इनमें से कौन सी स्पीसीज है जो ब्रॉन्स्टेड बेस की तरह एक्ट नहीं करती है, तो वो कौन सी है आपकी, बताइए मुझे। इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका एच थ्री ओ प्लस, ठीक है, ये आपका ऑप्शन हो जाएगा। और बाकी, बाकी क्या था, बाकी आप देख लेना जो भी है, आगे आपकी और भी क्वेश्चन आ जाएंगे। आपको किसके चाहिए मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैम इसकी चाहिए, हमें हेल्प चाहिए आपकी इस कमेंट की, मतलब फिजिक्स में चाहिए, बायो में चाहिए, तो आपके तीन सब्जेक्ट आते हैं, जीके और उसमें चाहिए तो वो भी बता देना मुझे। तो उसके दस क्वेश्चन आते हैं यार अराउंड, तो नब्बे क्वेश्चन तो आपके सारे केमिस्ट्री फिजिक्स बायो से ही आएंगे, तो उन पर फोकस करो बजाय आप जनरल नॉलेज के, ठीक है। तो आप उसके दस क्वेश्चन ही आते हैं, सो हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं आपके पूरे टोटल, दस क्वेश्चन आपके जीके के आते हैं, तो उन पर ज़्यादा ध्यान देने से बजाय आप ना अपनी केमिस्ट्री फिजिक्स बायो पे दो, ठीक है, इन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान दो। तो आप नेक्स्ट बताना मुझे किसका मैं लेक्चर लूँ आप लोगों के लिए। Thank you so much for watching, bye, take care. आपका स्कोर कितना हुआ ये मुझे बता देना। Bye, take care.